उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव में एक मौलानाओं का एक बड़ा सम्मेलन किया जा रहा है जिसमें पूरे देश भर से लाखों की तादाद में मौलाना मौजूद रहेंगे इमामबाडे में जिसका मकसद है जो सियासी पहल है वो हुकूमत से कही जाए और बताया ज जाए इन सभी चीजों को लेकर इस पूरे आयोजन का इस बड़े इमामबाडे में किया जा रहा है यहाँ पर आज भी कई मौलाना मौजूद है जो आए है बाहर से वक बोड के चेर्मेन अलीज जैदी भी हमारे साथ मौजूद है यह बताये अलीज जैदी जी किस तरीके क यह प्रोग्राम होगा और क्या है यह देखिए यह जो प्रोग्राम है शिया महसर मे जो कलबे जवास साब की और शियों के जो भी कलबे जवास साब से जुड़े बाखी लीडरान हैं उल्मा हज़साथाथ उनके आवान पे लक्रहों में पूरे प्रदेश से शिया उल्मा हज़रात का और अंजुमनों का जो तन्जीमे हमाई हैं हर जगा सोसाइटी और बाखी बुद्धिजीवियों का एक प्रोग्राम किया जा रहा है कि जिसका मुख्य मकसद जो है वो शिया कम्मिनिटी क्योंकि है जानते हैं कि मुस्लिम में मैनौटी कमिनिटी है और इसको सियासी मुक्धारा से जोड़ना है इसको समाजिक मुक्जारा से जोड़ना और इस आज कल के हालात में सियासी दोर में बदलते है एक महौल में सियासी महौल में जो कम्यूटी है उसको कैसे जो है सरकारी जो है योजनाओं का ज ändern जादा जादा फाइदा मिल सके हमारा जो यूध है उसको employment, housing और education से कैसे जोड़ा जा सके तो यह हमाई उल्मा हज़राद जो हैं जो हमाई community के बुद्धी जीवी हैं community जिन से जोड़ी रहती है और अंजुमने जो हमारी है organizations पूरे उत्रप्रदेश की जिसके जो हैं यहां पे members सब मौझूद हैं और बड़ी मातरा में आ रही हैं तो यह उल्मा हज़राद अपना जो है तबादले ख्याल करेंगे और एक राहे अमल तैह होगा एक road map तैह होगा सियासी जिस पे जो हमाई अंजुमने हैं हमाई societies हैं हमारी जो आवाम हैं जो है उसमें से जो लोग हैं वो कुछ अपनी बातें रखेंगे और उसके उपर फिर एक फाइनल रोड मैप तैयार होगा कि हमाई जो है community को एक सियासी leadership में जो है किस तरह से आगे बढ़ना इसमें वर्फ बोड भी एक तरीके से involved हो रहा है वर्फ बोड का क्या रोल रहेगा क्योंकि ऐसे आप चेर्वेन हैं तो इनके साथ किस तरीक काडिनेशन रहेगा और क्या आपका इनिशेट है जी यह जैसा कि मैं आपको बता जूँ कि एक बहुत ही नई पहल की जा रही है वर्फ बोड की भी हिस्टरी में इसलिए कि आप जानते हैं कि पूरे प्रदेश में यूपीशिया सेंटरल वर्फ बोड के अधीन अखाफ हैं उनकी बड़ी जमीने हैं कई इदारे हमाई इसमाल में डायरेक्ट बेनिफिट प्रोग्राइम के तहट लाया जा सके इसके उपर जो है गहन चर्चा और एक हमारा जो फार्मूला है वह हम पेश करेंगे कम्यूटी को लगबक कितने लोग इसमें शामिल हो रहे हैं और कहां कहां से शामिल होंगे जिस तरह से इंविट झाला है वो करीब जो है 11,0000 के उपर होने वाला है है यहां पे जी किसे शीह प्रारूप क्या है इसकी क्या है हमारा तालुक जौनपूर से है मैं जामिया इमामजाफ साधिक का मैनेजर हूँ और शिया ट्रस्टी कमिटी शिया कालेज की जो आरडियम शिया ट्रस्टी कमिटी है उसके वाइस प्रेसिडेंट है साफ तौरते जिस तरीके से वक बोर्ड भी शामिल हुआ उसका माना यही कि जो प्रापर्टी है उसको कैसे मुस्लिम मानिर्टी में उसको यूस किया जाए कैसे उसको प्योगी बनाया जाए इसलिए वक बोर्ड भी इसमें शामिल हुआ है और इसलिए सारे मौलाना जो देश बरते आ रहे हैं उनके साथ बैठ कर यहां पर हकूमत तक अपनी बात पहुचाई जाएगी लखलो से आशे श्रुवास्तो आज तक